Hey guys, मेरा नाम अबदुल राशेद और आप देखने हैं The Indian Budget Gamer आज का जो वीडियो होने वाला वो बहुत ही जदा इंट्रेस्टिंग होगा क्योंकि आज हम लोग बिल्ड करने वाले एक ऐसा PC जो की काफी कम प्राइस में भी आता है और आपो जो गेमिंग को पॉपर्मेंस ओफर करेगा वो भी बढ़िया होगा हमारे यहां पर क्लाइंट की कैसी रिक्वार्मेंट थी जहां पर वो एक ऐसा PC चाहते थे जहां पर वो 1080p और 1440p लेवल की गेमिंग तो कर सकें लेकिन जो प्राइस सोस PC का वो काफी कम हो ऐसी जगहां पर कोर्नर कट किया जाए जहां पर पर्फॉर्मेंस भी एफेक्ट ना हो और उनका प्राइस भी थोड़ा सा PC का लोग हो जाए और इस इस कन्फिगरेशन के साथ हम लोगों ने उनके लिए PC बिल्ड किया बाइ देवे मैं आपको बता दू यह PC ना उन्होंने TIBGStore.co.in से और किया हुआ था और इनकेस अगर आप भी कोई component लेना चाहते हो जैसे के processor, motherboard या graphics card लेना चाहते हो NVIDIA का कोई सबी अब तो खेर AMD के भी आ गया है तो आपर जब को pricing देखने को मिलती है बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है TIBGStore.co.in पे विजिट कर सकते हो और हमारी वेबसाइट पर ना प्रेविल्ड PCS भी 50,000 रुपए से सार्ट होते है 2-3 लाग रुपए तक ही जाते है डिपेंड करता आपकी requirement कैसी है और वही इनकेस अगर आपकी कोई custom requirement है आप चाहते हो कि 3060 के बजाए 3070 हो या Ryzen 5 की जगा Ryzen 9 हो तो आप हमारे एक query form है उस पे जाकर आप अपना form फिल अप कर सकते हो अपनी requirement बता सकते हो quotation और specs हम लोग आपको suggest कर देंगे या अगर आप अपने मन का configuration करवाना चाहते हो तो उस हिसाब से भी हम लोग PC build कर सकते हैं तो यार वीडियो की description है मेरे store का link दिया हुआ है जाकर check भी कर सकते हो अब इस PC के बारे में अगर मैं आपको बता हो देट इस वाई हम लोग उने इन components के साथ गये हमारे आप पर इस बिल्ड में जो प्रोसेशर है वह है राइजन 5 5600X इस प्रोसेशर के बारे में बताऊं तो यह वन आफ दी बेस्ट प्रोसेशर है राइजन साइड पे अगर आप वैल्यू को देखते हो अगर आपके यहाँ पर priority gaming करना है 1080p 1440p level की तो यह one of the best processor है जिसके के साथ आप जा सकते हो 5600X के साथ जाने का benefit यह है कि इसका जो platform है वो काफी सस्ता है यानि कि motherboard भी आपको काफी सस्ते में देखने को मिल जाते है प्लस यहाँ पर जो RAM यूद होती है वो भी DDR4 है जो काफी चीप में देखने को मिल जाती है बाकि इसकी power requirement भी कोई बहुत जादा नहीं है तो power supply भी आपको कोई बहुत high end लगाने के जूरत नहीं पड़ती है जब आप ये सारे factors को देखते हूँ ना तो AMD platform काफी कम price में बिल्ड हो जाता है और आपको काफी अच्छी value प्रवाइड कर देता है अब हमारे processor को अच्छे से चलाने के लिए और build की cost को कम रखने के लिए यहाँ पर जो मैंने motherboard लिया ना वो आता है MSI की तरफ से B550 Pro VDH Wi-Fi VDH जो series है ना MSI की तरफ से वो काफी कम price पे आती है प्लस यहाँ पर आपको Wi-Fi का भी support देखने को मिल ला है तो technically यहाँ पर आप कोई भी feature miss नहीं करोगे प्लस जो overall build की जो cost होगी वो भी काफी कम होगी अब हमारे processor को अच्छी से cool रखने के लिए और clock करने के लिए और इसका maximum performance निकालने के लिए यहाँ पर जो हमने cooler यूज किया ना वो आता है deep cool की तरफ से deep cool का CASEL 240X ARGB इस cooler की खास चीज ही है कि यह white color में आता है प्लस जो आपको cooling performance offer करता है वह भी बहुत अच्छा है और इनकिस अगर आप अपना custom logo बनाना चाहते हो या जैसे कि आप streamer हो आप चाहते हो आपका logo आपे PC में लगे तो उसका भी support यह provide कर देता है आप देख सकते हो इस बीड में यह cooler जो final look provide करता हो बहुत है इंसेन है और RGB lighting भी काफ अची देखने को मिल जाती है अब जैसे कि यह gaming PC होने वाला है तो हमारी जो RAM की requirement थी वह केवल 16GB थी यह वा हम लोगों ने XPG का Spectrix D50 RAM यूज करी है 88GB की 26 जहां पर आपको frequency देखने को मिलती है वह है केवल 3200 MHz इस RAM के बारे में अगर मैं आपको बता हूँ तो भाई यह white color की आती है प्लस आपको RGB strip भी देखने को मिलती है तो अगर आप white color या white theme PC करना चाहा रहे हो ना तो यह one of the best option हो सकती है आपके लिए आप देख सकते हो कि final look यहाँ पर आपको cabinet के अंदर कैसा देखने को मिल रहा है बाकि अगर बात आती है storage की तो यहाँ पर जो हम लोगने storage यूज किया वो आती है WD की तरफ से WD की blue और जो यहाँ पर total capacity है वो अब जैसा कि यह gaming PC बिल्ड होने वाला था और हमारी क्लाइंट की requirement थी वो 1080p और 1440p लेवल की gaming थी तो यहाँ पर ग्राफिस कार्ड लियाना है वो आता है Zotac की तरफ से RTX RTX 60 Zotac का कार्ड मैंने इसलिए यहाँ पर गेवल लिया क्योंकि Zotac के कार्ड जो market में देखने को मिल करने वाले हो थोड़ा सा safe site देना चाहते हो Zotac के साथ जा सकते हो warranty का पिछे देखने को मिलती है अब इन सभी चीदों को पावर देने के लिए इस बिल्ड में यहाँ पर जो में पावर सप्लाई यूज करीन है वो आती है डेपोल की तरफ से PM 650D इस पावर सप्लाई के बा पाता है लियानली की तरफ से 215 इस cabinet के बारे में अगर मैं आपको बाता हूं तो यह थोड़ा सा small form factor में आता है लेकिन लुक जो आपको offer करता है ना भाई वो बहुत ही ज़्यादा किलर है आप देख सकते हो यहाँ पर आपको ओवर और जो थीम हम लोग ने क्रियेट करने क कोशिच करिए वो white है प्लस जो अंदर आपको RGB components देखने को मिलते हैं वो अलग ही look provide कर देते हैं चार चान लगा देते हैं हमारे build के अंदर अब यहाँ पर इस build की जो overall cost है वो यहाँ पर मैं mention कर दे रहा हूं कि हमारे client ने total क्या money pay किया है बाकि आप में से जो लोग इस gaming PC क यह performance के बार में जानने में interested है यहाँ पर मैं थोड़े बहुत gaming benchmarks को भी attach कर दे रहा हूं आप लोग video pause करके देख सकते हो अल्टरा सेटिंग में भी यह PC आपको हर game 60 fps पर खिलवा देता है वही अगर आप थोड़ा सा high setting पर खेलते हो अब अराम से 80 और 100 fps की बीच अचीव कर सकते हो इनकेस अगर आप भी similar PC बिल्ट करना चाहते हो तो आप हमारी website tibgstore.co.in पर विजिट कर सकते हो और ऐसा ही PC को order कर सकते हो एक बर यहाँ पर आप order place करते हो तो हमारी जो professional team है वो आपके PC बिल्ट को कर देती है cable management भी करेगी plus stress test भी करेगी 24 घंटे के लिए तक यह द कर लेता है ना फिर आपके PC को चे से pack के जाता है और आपके घर पे ship कर दिया जाता है ताकि कोई damage ना हो तो यह था हमारा बिल्ट जो कि हमारे client ने करवाया था इनकेस अगर आप similar PC बिल्ट करवाना चाहते हो यह store का link फीडियो की description में दिया हुआ है और हमारा WhatsApp member भी दिया ह सकते हो वेल तो दोस्ते हैं इस वीडियो में आशा करते हो आपको वीडियो चाह लगा होगा अगर आपको वीडियो चाह लगा हो तो इस वीडियो को बस जल्दी से like करे सब्सक्राइब करें मारे इस चैनल को कितने उगलाते रहते है इसे daily awesome content तो अन तक देखने के लिए thank you हुआ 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 है